Hey everyone, welcome back to Decode Government Exam. यहाँ पर आज हम टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि इंडियन एक्सप्रेस में आया हुआ है, काफी अच्छा एडिटोरियल है जिसमें वो डिस्कस कर रहे हैं कि जो accountability है judiciary के अंदर वो किस तरीके से होना चाहिए। देखिए, हमारे यहाँ पर तीन पिलर होते हैं मेजर, वो है executive, judiciary and we can say legislature. तो इसमें जो judiciary है वो एक हाईएस्ट गवर्निंग बॉडी है। देखो, सबके अपने अपने दर्जे हैं, मगर अगर कोई भी अपने अपने दर्जे से हिलता है तो उसके लिए accountability के नाम पर क्या है, उसकी रूलिंग को रोक दिया जाता है supremecourt के द्वारा। तो ये आर्टिकल उसी के ऊपर बेस्ड है कि अगर supremecourt रोक रहा है तो रोकना कितना सही है या गलत है। और supremecourt यहां पर क्या है, इसका कॉन्टेक्स्ट कि supreme court of India render कर रहे हैं अल्टीमेट judgement ऑन डिसीजंस जो कि ना केवल हाई कोर्ट्स के हैं मगर नेशनल और स्टेट ट्राइब्यूनल के हैं थ्रू आउट india. अब इससे रिलेटेड एक हमारा आर्टिकल है हमारे संविधान के अंदर, वो है आर्टिकल 141, जिसमें एक लॉ जो कि supremecourt डिक्लेयर करता है तो वो बाइंडिंग होगा सभी कोर्ट्स के अंदर लिए within the territory of India. मतलब अगर कोई छोटा बड़ा कोर्ट जिसने कोई रूलिंग दिया और अगर वो रूलिंग के लिए we can say supremecourt के पास एक पेश हुआ रूलिंग, तो supremecourt जो बोलेगा उसके ऊपर वो फाइनल होगा। इसका मतलब ये होता है कि चाहे कोई भी कानून लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया जाए या कोई भी एक्टिविटी एग्जीक्यूटिव के द्वारा किया जाए तो वो उसकी स्क्रूटनी से बचा नहीं जा सकता supremecourt के कहने के, ठीक है। तो इसमें कुछ प्रिकॉशंस लेने की जरूरत है supremecourt के द्वारा आने वाले फ्यूचर में। तो उसमें सबसे पहले क्या है, वो है प्रिजर्व इट्स इंडिपेंडेंस। मतलब कि जो इतना ज्यादा आजादी supremecourt के पास है वो अच्छी बात है, काफी अच्छा इफेक्टिव सिस्टम है हमारे यहाँ का, मगर उसमें एक प्रॉब्लम है और वो क्या है, कॉलेजियम सिस्टम। कॉलेजियम सिस्टम के द्वारा हमारे यहाँ पर जजेस की नियुक्ति होती है। चीफ जस्टिस ऑफ india जो है या फिर बाकी जजेस कॉलेजियम सिस्टम से बनते हैं और उनका कोई कानून नहीं है उन जजेस को गवर्न करने का। मान के चलिए कि वो पर्टिकुलर जज ने अगर गलत कदम उठाया तो उसको कोई लगाम नहीं है, वो फिर इतना ज्यादा सर्वोपरि हो गया कि अगर वो अपने से हटके कोई काम कर रहा है और उसके ऊपर वो पावर देने का अधिकार नहीं है तो भी उसको अपन रोक नहीं सकते। दूसरा यहां पर प्रिकॉशन लेने की जरूरत है, वो है एफिशिएंट कोर्ट मैनेजमेंट। अब एफिशिएंट कोर्ट मैनेजमेंट का मतलब क्या हुआ कि हमारे देश में इतने सारे केसेस पेंडिंग है, लगभग साढ़े चार करोड़ केस पेंडिंग है पूरे देश भर में, तो वो एक चीज है जिसको नजरअंदाज नहीं किया जाता। क्या इसके ऊपर supremecourt ने कभी काम नहीं किया? तो हम इसके लिए डिनाई करते हैं। क्यों? क्योंकि supremecourt ने फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाया, नॉर्मल ट्रैक, स्लो ट्रैक, हर तरीके के ट्रैक बनाए हैं, बट वो अभी इतने अच्छे तरीके से मैनेज नहीं है। तीसरा है वो है अपना कि जितने भी हाई कोर्ट्स हैं उन्होंने इस ब्लूप्रिंट को इंप्लीमेंट नहीं किया जो कि supremecourt ने बनाया हुआ है और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज जो कि भी बोलती हैं। अब इसका वे अहेड क्या है कि देखिए कमियां तो हैं, प्रिकॉशन लेने की जरूरत है, मगर उसका एक वे अहेड ये है कि जुडिशियल accountability जो सिस्टम है उसको अच्छे तरीके से बनाना पड़ेगा। मतलब it can be provided by enacting a law.
जैसे कि यूएस के अंदर जुडिशियल काउंसिल एक्ट है 1980, यानी जुडिशियल काउंसिल एक्ट 1980 ये यूएसए में बनाया गया है और उसमें ये बोला गया है कि जो भी पावर इन बॉडीज को है वो कंपोज होता है जजेस to take action against a जज चार्जेस विथ मिसकंडक्ट। मतलब इस कानून के अंदर ये बोला कोई भी जज अगर मिसकंडक्ट करता है तो दूसरे जज के पास अधिकार होगा कि वो उस कंडक्ट के लिए क्या है रोक लगा सकेगा। तो इस तरीके से हमारे देश में भी ऐसा कोई कानून लाने की आवश्यकता है। फिर आता है जुडिशियल गवर्नेंस डिमांड जजेस टू बी एथिकल। अब देखिए एथिकल होना बहुत जरूरी है। अगर इतने बड़ा पद है आपका और अगर आप वहां पर एथिकल नहीं रहे तो फिर क्या हो सकता है, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो they must take annual financial disclosure statement public rather than confidentially to their respective chief justices. मतलब कि जो भी चीफ जस्टिस होते हैं उनका जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है, जितने भी उनका जो आया गया पैसा है वो सब चीजें क्या है पब्लिक में होना चाहिए, ना कि कॉन्फिडेंशियलिटी में होना चाहिए। कोई गलत बात तो है नहीं ना, वो भी तो सरकार के अधीन ही आ रहे हैं, मतलब सरकारी पैसा उनको मिल रहा है, तो क्यों ना उनका जो भी पावर हो और जो भी उनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो वो पब्लिक में हो, है ना। तो ये जो चीजें हैं ये यूएस जुडिशियल जस्टिस एक्ट में आया था, तो हमारे देश में ये लागू होगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फिर आता है इसमें कि इंटीग्रेटेड कोर्ट मैनेजमेंट सिस्टम हमारे यहाँ होना चाहिए, मतलब कि supremecourt can be given direct responsibility for the functioning of the high court, allowing not just high court but also the supremecourt, जिससे कि वो इफेक्टिव कोर्ट में काम कर सके। इसका मतलब ये हुआ कि supremecourt डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी देगा जिससे कि हाई कोर्ट की फंक्शनिंग हो, और ना केवल वहां पर हाई कोर्ट फंक्शन करेगा बट इफेक्टिव कोर्ट भी रहेगा supremecourt के लिए। तो इतने सारे जो कोर्ट के पेंडिंग केसेस होते हैं ना, कि जहां पे देखा हमने कि हाई कोर्ट में अगर कोई केस हार गया तो उसको supremecourt जाने का अधिकार है, तो भाई फिर जितने भी लोग केस हारेंगे तो वो सभी supremecourt जा रहे हैं, तो फिर केस का बर्डन तो बढ़ता ही रहेगा। तो कहीं ना कहीं उस बर्डन को कम करने के लिए ये वे फॉरवर्ड जो है वो काफी इफेक्टिव हो सकता है। इसी के साथ साथ अगर हम कंक्लूजन की बात करेंगे तो देखिए यूएसए का कोर्ट अलग है, वहां के सिस्टम अलग है, विचारधाराएं अलग है, हमारे देश की विचारधाराएं अलग हैं, मगर india का हाईएस्ट कोर्ट कौन है? supremecourt है। तो उसको पब्लिक का जो ट्रस्ट है वो बनाए रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम सभी को पता है कि अगर हम कहीं पर भी बितते हैं तो हमें ये पता है कि हमारे देश का न्याय सर्वोपरि है। दूसरा कि जजेस को एग्जाम्पल सेट करना पड़ेगा कि जो वो काम कर रहे हैं वो मोरली एंड एथिकली वो सही है, वो एक मिसाल उनको पेश करना पड़ेगा। फिर एक बहुत अच्छी कहावत है, वो है भगवत गीता में कि what a great man does other man do, मतलब कि एक आदमी जो कर रहा है तो दूसरे आदमी करने का सोचते हैं। The standard he sets up by which the others move. मतलब क्या हुआ कि एक बार अगर उसने कोई स्टैंडर्ड सेट कर दिया तो उसके बाद जो आने वाली पीढ़ी है फिर उसका एक बार बढ़ जाता है। तो इस तरीके से हमारे देश में इंडिपेंडेंस ऑफ judiciary जो है वो काफी ज्यादा हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। उसके ऊपर क्वेश्चन भी upsc कई बार पूछता है और इसी में एक क्वेश्चन है वो है what do you understand by judicial independence, how can the independence of the judiciary be provided and protected in India, critically examine. ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है upsc में पहले, और सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई judiciary की इंडिपेंडेंस क्या होती है और कैसे आपको पता लगेगा कि judiciary जो है वो प्रोवाइड और प्रोटेक्ट कर रही है हमारे इंडिपेंडेंस ऑफ द judiciary के लिए। तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस हैं, टॉपिक्स हैं, मैं आपके लिए लेकर आता रहूंगा। Thank you so much for listening this. Good bye everyone. Share and subscribe करना ना भूलेंगे Decode Govt Exams के लिए यूट्यूब चैनल पर।